दोस्तों, वैसे तो आपने जितने वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पे, उनमें सभी में यही कहा जाता है कि चाय नहीं पीनी चाहिए। हम भी आपको यही कहते हैं कि चाय नहीं पीनी चाहिए, नुकसानदायक होती है। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं उस चाय के बारे में जिसे मैं कहूँगा आपको कि पीनी चाहिए। अब आप असमंजस में पड़ गए होंगे कि एक बार आप कह रहे हैं कि चाय पीनी चाहिए, एक बार कह रहे हैं नहीं पीनी चाहिए। तो इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि दुनिया भर में चाय का शौक़ रखने वाले लोगों की कमी नहीं है। चाय के अलग-अलग स्वाद और प्रकार अपने अपने फ़ायदे के लिए जाने जाते हैं। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ आज काली चाय के बारे में, यानी कि काली मिर्च से बनी हुई चाय। इसमें चाहे तो तुलसी पत्ता डाल सकते हैं, इसमें चाहे तो थोड़ी सी आप लौंग डाल सकते हैं, इसमें चाहे तो इलायची डाल सकते हैं, इसमें चाहे तो थोड़ी सी तुलसी की पत्तियाँ डाल सकते हैं, अदरक डाल सकते हैं। कमाल की चाय होती है। इसके क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ होते हैं काली चाय पीते हैं तो ये बताते हैं हम आपको, ताकि आप अपने घर में चाय जब भी पिएँ तो दूध के हक को ना मारें। यानी कि दूध जो होता है वो आपके लिए फ़ायदा करता है, लेकिन जैसे ही चाय मिलाते हैं वो आपके लिए नुकसान करने लग जाता है। तो वो नुकसान को भी बचाइए और अपने शरीर को फ़ायदा भी दीजिए। खास करके ये अभी जो महामारी चल रही है कोरोना, इससे भी आपको बचा करके रखेगा। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिए, क्योंकि हम आपको जो बताने जा रहे हैं ये इंटरनेट पर मिलने वाली बेस्ट जानकारी में से एक है कि काली चाय हमें क्यों पीना चाहिए। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं jiwanjinekikla। सबसे पहला फ़ायदा समझ लीजिए, त्वचा के लिए फ़ायदा होगा। जी हाँ, काली चाय पीना आपको त्वचा की समस्याओं, खास तौर से किसी भी प्रकार का संक्रमण जो होता है उससे बचाने में मदद करती है। इसके अलावा यह झुर्रियों से आपकी त्वचा को बचाती है और इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व त्वचा के कैंसर से भी आपको बचाने में सहायक होते हैं। और आपके शरीर से पसीना आने लगता है, जैसे ही आप काली चाय पीते हैं तो गर्मी होती है, जो कि आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ज़रूर पीजिए काली चाय। इसके अलावा ये आपके हृदय को सुरक्षित रखता है। जी हाँ, काली चाय आपके दिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। रोज़ाना एक कप काली चाय पीना दिल की सेहत को बनाए रखने में मदद करता है। ये तो आप जानते ही होंगे कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जान अगर किसी बीमारी से जाती है तो वो है काली चाय, और अब जा रही है कोरोना वायरस से। तो कोरोना वायरस को भी रोकने में यह मददगार है। इसमें मौजूद फ्लेवोनोइड्स एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके अलावा काली चाय का प्रयोग हृदय की धमनियों को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं और रक्त के जमने की प्रक्रिया को भी कम करने में सहायक है। साथ ही साथ जो एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं वो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से आप कोरोना वायरस से बचते हैं। नंबर टू, कैंसर से बचाव होता है। जी हाँ, काली चाय को रोजाना अपनी डाइट में शामिल कीजिए, आप प्रोस्टेट, ओवेरियन और फेफड़ों के कैंसर से बच सकते हैं। काली चाय का प्रयोग शरीर में कैंसर कोशिकाओं को खत्म करने में मदद करता है। यह महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर की संभावना है तो उसको भी रोकता है। साथ ही साथ मुंह के कैंसर से भी बचाने में मदद करता है। इसके अलावा दिमाग के लिए, जी हाँ, दिमाग की कोशिकाओं को स्वस्थ रखने के साथ ही उनमें रक्त के प्रवाह को और भी बेहतर बनाने के लिए काली चाय पीना बहुत उपयोगी होता है।
दिन में लगभग चार कप काली चाय का सेवन तनाव को कम करने में सहायक है, लेकिन ध्यान रखिएगा चार कप कभी भी नहीं पीना चाहिए। गर्मियों में चार कप बहुत ज़्यादा हो जाएगा, गर्मियों में एक कप बहुत है और सर्दियों में दो से चार कप के बीच में रख सकते हैं। यह दिमाग को तेज करके आपकी यादाश्त को बढ़ाती है और आप पहले से अधिक सतर्क और सक्रिय हो जाते हैं। क्यों गर्मियों में कम? क्योंकि ये गर्म तासीर की है। जी हाँ, काली मिर्च, अदरक, ये सभी चीज़ें गर्म तासीर की हैं, तो गर्मियों में एक बार एनफ है और सर्दियों में आप तीन से चार बार और ज़्यादा बेहतर होगा कि दो बार लें। इसके अलावा ये पाचन को मजबूत बनाती है। जी हाँ, काली चाय में मौजूद टैनिन पाचन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। यह गैस के अलावा पाचन संबंधी अन्य समस्याओं में भी काफ़ी लाभदायक होती है। साथ ही साथ दस्त या अतिसार होने पर काली चाय का सेवन बहुत फ़ायदा करता है। इसके अलावा एनर्जी, जी हाँ, रोज़ाना काली चाय पीने का एक बेहतरीन फ़ायदा ये होता है कि इसे पीने से आप अधिक ऊर्जावान महसूस करते हैं और सक्रिय भी रहते हैं। काली चाय में मौजूद कैफीन कॉफ़ी या कोला के मुकाबले अधिक फायदेमंद होता है और आपके मस्तिष्क को सतर्क रखता है, जिससे आपके शरीर में ऊर्जा का संचार निरंतर होता रहता है। इसके अलावा इसका प्रभाव कोलेस्ट्रॉल पे है। यह आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करती है, जिससे आपका वजन धीरे-धीरे कम होने लगता है। इसके अलावा इसमें फैट बहुत कम मात्रा में होता है, जो कि मोटापा को बढ़ने नहीं देता है। साथ ही साथ ये शरीर में मेटाबॉलिक प्रक्रिया को बढ़ाने में मदद करता है, सहायता करता है, जो कि आपके वजन को कम करने में मददगार साबित होता है। तो इसीलिए अब जब भी आपको चाय पीना हो तो प्लीज़ काली चाय का सेवन कीजिए। उसमें क्या-क्या डाल सकते हैं? तुलसी की चाय बना सकते हैं आप, काली मिर्च की चाय बना सकते हैं, आप चाहें तो दालचीनी की चाय बना सकते हैं, या ये तीनों मिला सकते हैं थोड़ा-थोड़ा, या फिर अदरक मिला सकते हैं, या फिर इलायची मिला लीजिए, उसमें थोड़ी सी लौंग मिला सकते हैं। ये आपके पूरे जीवन काम आएगा। क्यों? क्योंकि आपको फ़ायदा करेगा। लेकिन और अगर दूध में चाय पत्ती मिला करके आप पीते हैं तो आपके लिए कभी फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। पेट में गैस बनेगी, एसिड की मात्रा बॉडी में बढ़ेगी, जिससे कि घुटनों में, जोड़ों में दर्द होने लगेगा, क्रिस्टल प्रॉब्लम आने लगेगी। तो इसीलिए उस चाय से बचिए, इस चाय का सेवन कीजिए, देसी चाय का, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। यह आज की वीडियो रही। उम्मीद करते हैं कि आप इससे इत्तेफाक रखते होंगे। आप में से बहुत से लोग जानते भी होंगे इस बात को, जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, सेवन करते हैं तो। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेम्बर्स और दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिले। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।